So hi everyone, this is Saurabh Thakur और आज हम बात करने वाले हैं Reader-Response Theory पे। सबसे पहले आपको बता दूं कि आज से पहले मैं फेमिनिज्म पे लेक्चर सीरीज़ मेरी चल रही थी जिसमें मैंने सेवन टू एट लेक्चर्स बनाए हैं। तो मैं समझता हूं कि मेरी तरफ से अभी ख़त्म है। अगर आपको फिर भी लगता है कि कोई राइटर बच गया है फेमिनिज्म पे, तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो कि ये राइटर बच गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो, हमेशा ज़रूरी नहीं है कि ये, जैसे कि ये मेरा फर्स्ट लेक्चर है Reader-Response Theory पे, वैसे ही फेमिनिज्म पे भी मेरा एक फर्स्ट लेक्चर है। ज़रूरी नहीं है कि जितने भी उसमें मैं Writers बताता हूँ उन सभी पे मैं इंडिविजुअली वीडियो बनाऊँ, क्योंकि वो पॉसिबल नहीं हो पाता है। मैं कोशिश करता हूँ ऐसे Writers पे वीडियोस बनाने की जिसके बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स हो और कुछ ऐसी चीज़ हो जो बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो। तो मैं समझता हूँ कि मैं सब कुछ कवर कर चुका हूँ उसमें, और अगर कुछ फिर भी आपको लगता है कोई राइटर ऐसा है जो आपके सिलेबस में लगा है या फिर बहुत इंपॉर्टेंट है, तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताइए। और अगर मुझे लगता है कि बहुत सारे लोगों की सेम राइटर पर रिक्वेस्ट आ रही है तो मैं लेक्चर बना दूंगा, कोई बड़ा इशू नहीं है, ठीक है। तो आज हम शुरू कर रहे हैं Reader-Response Theory। ध्यान से समझना इस लेक्चर को, बहुत मजा आएगा। फर्क भी बताऊंगा क्या है, बाकी जो स्कूल ऑफ Criticism है या थियरीज है उसमें और इसमें क्या फर्क है, इसके कौन-कौन Writers है, क्या इसका मेन आइडिया है, कब शुरू हुआ, सब कुछ बताऊंगा, क्या इसके Types है, सब कुछ बताऊंगा, ठीक है। ध्यान से सुनना है और प्यार से समझना है, मजे लेके पढ़ना है, ठीक है। हमेशा पढ़ाई को एंजॉय करना है। चलो, तो Reader-Response Theory, अगर आपको बाकी मेरे लेक्चर्स देखने हैं बाकी चीज़ों पे, तो आप प्लेलिस्ट में जाए, चैनल में जाए, चैनल में प्लेलिस्ट में जाओ, प्लेलिस्ट में आपको सब कुछ मिलेगा, ठीक है। तो Reader-Response Theory जो चीज़ है वो कब स्टार्ट हुई हमारी 1960s एंड 70s में। कहाँ स्टार्ट हुई? US एंड Germany में। ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है, ठीक है। 1960s and 70s in US, Germany, US and Germany, ज्यादातर फोकस इसका यहां रहेगा। तो अब Reader-Response Theory है क्या? जैसा कि नाम से आप समझो, सबसे पहले नाम से समझो, ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, इधर उधर हमने नहीं जाना है, सिर्फ नाम से समझो। Reader-Response Theory मतलब कि रीडर का रिस्पॉन्स, ठीक है। मैं एक रीडर हूं, मैं कोई बुक पढ़ रहा हूं, मैंने उसका रिस्पॉन्स दिया या फिर उसको एनालाइज किया या फिर उसके बारे में कोई रिव्यू लिखा, वो एक रिस्पॉन्स है मेरा, ठीक है। तो रीडर के रिस्पॉन्स पे जो फोकस्ड है चीज, वो है Reader-Response Theory। अब इस थियरी के अकॉर्डिंग, या फिर इस थियरी को आप Criticism भी कह सकते हैं, Reader-Response Criticism भी कह सकते हैं, थियरी भी कह सकते हैं, ठीक है। क्योंकि जब आप किसी चीज को क्रिटिसाइज कर रहे हो या एनालाइज कर रहे हो किसी भी वर्क को, तो आप उसमें देखोगे कि रीडर का क्या रिस्पॉन्स रहा है। अब अगर मैं आपको बताऊं तो New Criticism वालों का क्या फोकस रहता था। New Criticism वाले कहते हैं कि हमारा फोकस रहेगा सिर्फ टेक्स्ट पे, ठीक है। New Historicism का कहां रहेगा? बैकग्राउंड पे।
फॉर्मलिज्म वालों का फॉर्म पे, ठीक है। तो अब इनका कहां रहेगा? Reader-Response Theory का रहेगा रीडर पे, ठीक है। अब ये कहते हैं कि एक रीडर एक ऐसा एजेंट है जो कि एक टेक्स्ट को, टेक्स्ट का जो रियल एग्जिस्टेंस है उसको बनाने में या उसको बताने में हेल्प करता है, ठीक है। टेक्स्ट का सोसाइटी में लोगों के दिमाग में क्या प्रभाव है, क्या उसकी इंपॉर्टेंस है, वो सब कौन बताएगा? रीडर। अब मैंने तो लिख दिया, लिखने वाले ने लिख दिया, लिखने वाला मर भी गया, अब आने वाले समय में उसकी हजार इंटरप्रिटेशंस आ गई, तो वो कौन लेकर आया? रीडर्स। तो उस टेक्स्ट को एग्जिस्टेंस किसने दिया? एक रीडर ने, ठीक है। तो ये जो Reader-Response Theory के अकॉर्डिंग यही कहा जाता है कि हर एक टेक्स्ट को तभी हमें उसका एक एग्जिस्टेंस हो सकता है, तभी उसका एक एसेंस हो सकता है सोसाइटी में, जब उसका रीडर जो है रिस्पॉन्स देगा। और हर रीडर के अकॉर्डिंग होगा वो रीडर, अगर अलग रीडर है तो उसका रिस्पॉन्स अलग हो सकता है, उसकी इंटरप्रिटेशन अलग हो सकती है, ठीक है। मैंने आपको फर्क भी बता दिया। अब फर्क क्या है कि हालांकि New Criticism वाले भी यही कहते हैं कि राइटर इंपॉर्टेंट नहीं है, ऑथर इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, उसका कोई बैकग्राउंड इंपॉर्टेंट नहीं है, जो कि New Historicism वाले बोलते हैं। इन तीनों टॉपिक में मेरी वीडियोस है, ठीक है, Russian Formalism पे भी है, पूरी सीरीज है बल्कि, New Criticism पे भी है, New Historicism पे भी है, देख लेना प्लेलिस्ट में जाके। और ये आज मैं Reader-Response Theory को आपको बता रहा हूं, ठीक है। तो इसमें क्या कहते हैं New Criticism में लोग कि हमें ऑथर इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, Reader-Response Theory भी यही कहती है ऑथर इंपॉर्टेंट नहीं है। ये कहते हैं टेक्स्ट इंपॉर्टेंट है, Reader-Response Theory भी कहती है हाँ ठीक है टेक्स्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप जो कुछ भी पढ़ रहे हो पढ़ोगे तो टेक्स्ट ही ना, ठीक है। तीसरी चीज क्या है, ये लोग कहते हैं, ये नहीं कहते कि रीडर भी इंपॉर्टेंट है या फिर रीडर का जो साइकोलॉजी है वो भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ये लोग ये नहीं कहते। ये कौन कहता है? Reader-Response Theory, कि रीडर की जो साइकोलॉजी है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, रीडर क्या समझ रहा है हमारे टेक्स्ट से वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। इनके लिए क्या इंपॉर्टेंट है? सिर्फ टेक्स्ट, कि टेक्स्ट में जो मीनिंग है वही फाइनल मीनिंग है, ठीक है, टेक्स्ट में जो मीनिंग है वही फाइनल है। लेकिन Reader-Response Theory वाले कहते हैं कि हर एक रीडर का एक अपना मीनिंग हो सकता है और वो सही भी हो सकता है। हालांकि इन्होंने तो कहा है कि लिटरेचर जो है ये परफॉर्मिंग आर्ट है और उसी तरीके से हर एक इंडिविजुअल, हर एक रीडर उसको अपने हिसाब से उसमें क्वालिटीज देखता है, अपने हिसाब से रिक्रिएट करता है, ठीक है। So recreating that idea, recreating the text, जो ये रिक्रिएशन वाला प्रोसेस है ये New Criticism वाले मेंशन नहीं करते हैं, ठीक है, ये मेंशन करते हैं Reader-Response Theory वाले लोग कि हमारे लिए जो रीडर है वो उसको रिक्रिएट करेगा अपने हिसाब से, वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो जी, इतनी सी बात हो गई, समझ गए Reader-Response Theory क्या है, Reader-Response Criticism क्या है। अब मैं आपको बताऊंगा इसके कुछ लोग और इसके टाइप्स, ठीक है, साथ साथ जो और एक्सप्लेनेशन बच गई होगी वो भी कर लेंगे साथ साथ, ठीक है। अब आते हैं सबसे पहले हम इसमें जो लोग हैं वो कौन कौन है उनके बारे में थोड़ा थोड़ा बताऊंगा कि वो किस चीज को बिलोंग करते हैं, ठीक है।
चलो जी, इन Writers के नाम आपने याद रख लेने, इन पे मैं वीडियोस बनाऊंगा, दो या तीन लेक्चर्स भी जितने भी बनेंगे, ज्यादा नहीं बनेंगे Reader-Response Theory पे, दो या तीन लेक्चर और बनेंगे, है ना। तो सबसे पहला है नॉर्मन होलैंड, फिर है Wolfgang Iser, फिर है Hans Robert Jauss, Stanley Fish बहुत इंपॉर्टेंट, मछली बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, Stanley Fish very important. फिर आ गया आपका रोला बार्थ्स, रोला बार्थ्स, देखो रोला बार्थ्स को मैं कवर कर चुका हूं एज ए स्ट्रक्चरलिस्ट भी and as a post structuralist भी। यहां भी इसका नाम आता है, लेकिन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है यहां पे ये, लेकिन इसका नाम आता है, ये आपने याद रख लेना। फिर आपका आता है रोजनब्लैट, रोजनब्लैट एक बंदा है, लुई रोजनब्लैट, इसका पूरा नाम ये है, ठीक है। फिलहाल आप इतने लोग याद रख लो, Norman Holland, Wolfgang Iser, Hans Robert Jauss, Stanley Fish, इन सबको अभी ये Types में कवर होंगे, ठीक है। रोला बार्थ्स, रोजनब्लैट, हाँ IA Richards का भी इसमें नाम आता है, IA Richards. अब जिन लो-, लोगों ने मेरी New Criticism वाली वीडियो देखी है या फिर जिन लोगों को नॉलेज है New Criticism की, उनको पता होगा IA Richards कौन है। IA Richards का New Criticism में बहुत बड़ा नाम आता है। IA Richards ने क्या किया कि कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में कुछ un-, अंडर ग्रेजुएट्स थे, उनको इसने क्या किया कि एक लिटरेरी पीस लिख के दे दिया कि अब तुम बताओ इसको अपने हिसाब से एनालाइज करके बताओ, सारे स्टूडेंट्स को दे दिया, एक एक्सपेरिमेंट किया इसने, ठीक है। तो इसका जो एक्सपेरिमेंट है बहुत फेमस है। इसने क्या देखा, he saw the drastic responses, very different responses from every individual. हर एक इंडिविजुअल ने अपने हिसाब से उसको इंटरप्रेट किया। उसको ये नहीं बताया गया था कि वो जो पोएम है या फिर प्रोज है किसका लिखा हुआ है, कौन से टाइम में लिखा हुआ, मतलब कि उसका कोई बैकग्राउंड क्लियर नहीं किया गया था New Historicism की तरह। तो उस पे क्या उसका फोकस था कि आपने टेक्स्ट को एनालाइज किया है अपने हिसाब से, तो वो New Criticism में भी आ गया क्योंकि वो टेक्स्ट की बात कर रहे हैं, उसने सिर्फ टेक्स्ट एनालाइज किया उसके बच्चों ने। और Reader-Response Theory में इसीलिए आ गया क्योंकि हर एक रीडर का एक अलग रिस्पॉन्स था, ठीक है। तो इसीलिए यहां भी इसका नाम आता है, इसका जो ये काफी फेमस है। रोजनब्लैट ने एक बुक लिखी थी, literature as experiment. Literature as experiment था या एक्सपीरियंस था, exploration, sorry, literature as exploration 1938 में। तो उसमें इसने ये बात बोली थी रोजनब्लैट ने कि जरूरी नहीं है कि एक टीचर को क्लास में जाके सबसे पहले यही प्री कंसीव्ड नोशंस बताने चाहिए कि हाँ इसी तरीके से एक टेक्स्ट को एनालाइज किया जाता है। जैसे कि मैं जाऊंगा क्लास में, मैं एक फेमिनिस्ट हूं, मैं क्लास में जाऊंगा कि हाँ भाई एक टेक्स्ट को तो एक फेमिनिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से ही, फेमिनिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से ही एनालाइज कर सकते हैं। हमारा ये प्री कंसीव्ड नोशंस जो मेरे दिमाग में पहले से ही बने हुए हैं आर्किटाइप्स में, उसके बेस पे नहीं मैं बताऊं, मैं उनको बताऊं, मैं, मुझे उनको ये बताना चाहिए कि हर एक टेक्स्ट का जो एनालिसिस है वो एक रीडर के हिसाब से हो सकता है, ठीक है, और अलग-अलग तरीके से हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि वो फिक्स है पहले से, फिक्स कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो IA Richards का भी इसमें नाम आता है, ठीक है। और एक एक इंसान C R Lewis, C R Lewis, इसकी स्पेलिंग मैं कंफर्म कर लेता हूं एक बार, C S Lewis. कुछ चीज़ें ऐसी है जो मैं सोचता हूँ कि नहीं मैं ये नहीं पढ़ाऊंगा, वो पढ़ाते पढ़ाते दिमाग में आ जाती है, मैंने ढंग से याद की नहीं होती है, तो इसलिए मैं इसमें कंफ्यूज हो जाता हूँ। इसीलिए मैं एक बार जिसमें मैं कंफ्यूज होता हूँ मैं उसको कंफर्म कर लेता हूँ। C.S Lewis ने भी एक बुक लिखी थी, उसमें भी उसने, उसका मैं टाइटल आपको बता देता हूँ, एन एक्सपेरिमेंट इन Criticism, याद रख लेना, an experiment in Criticism 1961, C S Lewis. इसने भी Reader-Response Theory के बारे में थोड़ी बात की है। रोजनब्लैट ने भी बात की है, इसका पूरा नाम है L O U I S E, Louise Rosenblatt, ठीक है। तो इतने से आप Writers याद रख लो, ठीक है, याद रह जाएंगे। अब इस पे मैं इन, इन चार ऑथर्स पे शायद बना लूंगा वीडियो, जैसे भी अगर एक एक करके हो या फिर दो को एक में कंबाइन कर लूंगा, कुछ ऐसा कर लूंगा, ठीक है। क्योंकि IA Richards पे ऑलरेडी मेरी वीडियो है, बार्थ्स पे ऑलरेडी वीडियो है, रोजनब्लैट और लिविस इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। चलो जी, अब मैं आपको बताता हूं इसके टाइप्स, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए जानना। एक तो ये मार्कर पता नहीं क्यों इतना चिपक जाता है इस बोर्ड में, समझ नहीं आता मेरे को, कुछ ना कुछ तो चेंज करना पड़ेगा, या मार्कर या बोर्ड। खैर मुद्दे पे आते हैं। तो मुद्दा यह है कि सबसे पहले एक इंसान था Louis Tyson, L O I S Tyson, Mike Tyson, Tyson. इस इंसान ने Reader-Response Theory को पांच पार्ट्स में डिवाइड किया, पांच अप्रोचेस। इसने कहा कि Reader-Response Theory की फाइव अप्रोचेस होती है, ठीक है। अब वो कौन कौन सी है? सबसे पहली है Affective Stylistics, ठीक है। अब ये जो चीजें हैं ना, इसने राइटर के हिसाब से डिवाइड किया है। ये जो Affective Stylistics है, इसमें कौन आता है? Stanley Fish, Stanley Fish. अब ये जो Stanley Fish है ये Affective Stylistics में आएगा, ठीक है। अब Affective Stylistics क्या है? Stanley Fish कहता है कि कोई भी एक टेक्स्ट, जो मैंने पहले बात बताई कि उसका एग्जिस्टेंस तभी हो सकता है जब हम उसे पढ़ेंगे। अगर आप कोई टेक्स्ट किसी ने लिख दिया और आप उसे नहीं पढ़ रहे हो तो उसका कोई एग्जिस्टेंस नहीं है। एक इंटरव्यू में मुझसे भी ये क्वेश्चन किया गया था कि आप कैसे एनालाइज करोगे एक टेक्स्ट को, मान लो सिल्विया प्लैथ ने कुछ लिखा है तो आप उसको पढ़ के कैसे बोल सकते हो कि वो सिल्विया प्लैथ ने लिखा है, तो अगर आपको उसकी पर्सनल लाइफ के बारे में पता ही नहीं है। तो मैंने क्या कहा था कि अगर मैं उसके थीम्स देखूंगा, मैं उसकी टोन देखूंगा, मैं उसका डिक्शन देखूंगा किस हिसाब से लिखा है, उस हिसाब से मैं बता सकता हूं कि राइटर की ज़िंदगी में क्या घट रहा है। मान लो मैं प्यार में हूं, ठीक है, मुझे कल ही प्यार हुआ है, मैं बहुत पागल हूं प्यार में, और मैंने प्यार में अपनी बिलवड के बारे में बहुत खुशी खुशी में बड़ी अच्छी अच्छी पोएम्स लिख दी, हालांकि मैं लिखता भी हूँ, तो मैंने लिख दी, ठीक है।
तो आप पढ़ने वाले हो, आपको पता आपको पता लग जाएगा कि हाँ ये बंदा इस टाइम प्यार में इसलिए ऊंची ऊंची बातें कर रहा है, ठीक है, अपने बिलवेड को बहुत ऊंचा ऊंचा दिखा रहा है, बहुत तारीफ कर रहा है, बहुत अप्रिशिएट कर रहा है, ठीक है। लेकिन क्या होता है कि मुझे एकदम से धोखा मिल जाता है या मेरा दिल टूट जाता है, तो मैं क्या करता हूँ कि मेरी टोन बदल जाती है, मेरा डिक्शन, मेरा चॉइस ऑफ वर्ड्स जो है वो बदल जाता है, मेरा थीम बदल जाता है, मैं दुख भरी चीज़ें लिखने लग जाता हूँ, ठीक है, दर्द भरी चीज़ें लिखने लग जाता हूँ। तो आप सेंस कर सकते हो एज अ रीडर कि हाँ इस बंदे के साथ धोखा हो गया है, ठीक है। तो उसी हिसाब से ये कहता है कि एक जो टेक्स्ट है वो तभी एग्जिस्टेंस में आएगा जब उसे हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो उसको Affective Stylistics कहा है। स्टाइल स्टाइलिस्टिक्स जो है, एक स्टाइल के बारे में जो स्टडी होती है वही है कि जो लिखने का जो स्टाइल है उसकी जो स्टडी है उसको स्टाइलिस्टिक्स कहते हैं। स्टाइलिस्टिक्स एक अलग टॉपिक है, अगर कभी मेरा बस चला तो मैं स्टाइलिस्टिक्स पे भी एक वीडियो बनाऊंगा, लेक्चर बनाऊंगा, ठीक है। इसमें भी कुछ लोग आते हैं, उनको भी डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो Affective Stylistics वो चीज़ है। अब इसी चीज़ को थोड़ा सा ये आगे लेकर जाता है और ये social social R R T, R R T में Reader-Response Theory के लिए लिख रहा हूं ना, आपने समझ जाना है। Social Reader-Response Theory. अब Social reader, Reader-Response Theory इसी से रिलेटेड है, Stanley Fish के जो कुछ वर्क्स थे उससे रिलेटेड है। अब Social Reader-Response Theory क्या चीज़ है कि मान लो मैं एक कम्युनिटी से आता हूँ, ठीक है, मान लो मैं हिंदू हूँ और मेरा गांव एक हिमाचल के एक पहाड़ी क्षेत्र में है, ठीक है, जो कि है असली में भी। तो एक मेरा जो वहां की कम्युनिटी है उसको कहता है कि इंटरप्रेटिव, इंटरप्रेटिव कम्युनिटी, आप समझ लेना इंटरप्रेटिव कम्युनिटी, कि हर एक कम्युनिटी, अगर मैं एक कम्युनिटी से हूं तो मेरा एक पर्टिकुलर एक डिस्पोजिशन होगी, एक साइकोलॉजी होगी मेरी एक टेक्स्ट को समझने के लिए, पढ़ने के लिए, क्योंकि हम पढ़ते उसी अकॉर्डिंग है जो हमारा एक कल्चरल बैकग्राउंड होता है, हमारा जो Social बैकग्राउंड होता है, हमारा जो एग्जिस्टेंस होता है, हमारी जो आइडेंटिटी होती है, उस हिसाब से भी हमारी जो सोच होती है वो उसी हिसाब से होती है। तो ये कहता है कि एक स्ट्रेटेजी है जो एक कोई इंसान है, कोई इंटरप्रेटिव कम्युनिटी से है, वहां के जो इंडिविजुअल्स होंगे उनकी एक स्ट्रेटेजी होगी जो कि कॉमन होगी, और वो किस पे बेस्ड होगी, उनकी कम्युनिटी पे, Social, ठीक है, सोसाइटी पे, वो किस सोसाइटी से आते हैं उस चीज पे होगी, उस हिसाब से वो एक टेक्स्ट को इंटरप्रेट करेंगे, ठीक है, अपनी समझ के अकॉर्डिंग, क्योंकि समझ हमारी उसी के अकॉर्डिंग होगी जो हमने जिया है, जो हमारी अपब्रिंगिंग हुई है, ठीक है जी। चलो अगला आ गया, ये पहला है, ठीक है, ये दूसरा है, ये दोनों Stanley Fish से रिलेटेड है, याद रखना, कहीं भी क्वेश्चन आ गया Affective Stylistics, Social Reader-Response Theory, Stanley Fish. तीसरा आता है हमारा Psychological, Psychological R R T, Reader-Response Theory, ठीक है। Psychological, साइकोलॉजी में आता है, देखो साइकोलॉजी, साइको तो वही बंदा होगा ना जो नॉर्मल होगा ही नहीं, तो इसको आप याद रख सकते हो नॉर्मन हॉलैंड से, ठीक है। तो नॉर्मन हॉलैंड क्या कहता है कि एक टेक्स्ट का मीनिंग कहां से आता है, that how you read, How you read मतलब आप कैसे पढ़ रहे हो, कि आपके दिमाग में क्या है, आपकी साइकोलॉजी में क्या है, आपके सबकॉन्शियस माइंड में क्या है, अनकॉन्शियस माइंड में क्या है, वो सारी चीजें, जब वो सारी चीजों को ये एनालाइज करता है नॉर्मन हॉलैंड। इसके कुछ वर्क्स है, इस पर कोई फेमस टर्म तो है नहीं, इसके वर्क्स है, अगर मैं इसको कवर किया तो उसके वर्क्स बताऊंगा आपको, ठीक है। तो साइकोलॉजी पे ही इसका फोकस रहेगा मेन। तो जहां पर साइकोलॉजी पे फोकस रहेगा, रीडर की साइकोलॉजी पे जहां फोकस रहेगा, वो Psychological Reader-Response Theory है और उसमें नॉर्मन हॉलैंड का नाम आता है। इतनी सी बात याद रखनी, इससे ज़्यादा कुछ नहीं, इतना कॉम्प्लिकेटेड, इसमें इतना गहरा नहीं मैं उतरूंगा क्योंकि इतना हमारे लिए बहुत है। How you read, read, ठीक है। चौथी चीज आती है Transactional, Transactional Reader-Response Theory, Transactional. अब इसमें किसका नाम आता है? रोजनब्लैट का, Louise Rosenblatt, led by Rosenblatt and supported by Wolfgang Iser, ठीक है जी। इन दो लोगों का नाम आता है Transactional Reader-Response Theory में। Transactional Reader-Response Theory का सिंपल सा मतलब है transaction between inferred meaning, inferred meaning and individual interpretation, ठीक है जी। इन दो चीजों के बीच में। अब इन्फर्ड मीनिंग क्या होता है? इन्फर्ड मीनिंग तो हो गया एक ऐसा मीनिंग, एक ऐसा कंक्लूजन जो कि बहुत सारे एविडेंसेस पे बेस्ड है, मतलब कि जो कि रियल है। इंडिविजुअल का हो गया अपनी इंटरप्रिटेशन, उसके इमोशंस के हिसाब से, उसकी साइकोलॉजी के हिसाब से, ठीक है, कि उसके अपने एक्सपीरियंसेस के हिसाब से जो एक रिस्पॉन्स होगा। तो इन दो चीजों के बीच में एक तो इन्फर्ड मीनिंग हो गया जो टेक्स्ट का इन्फर्ड मीनिंग है, जो रियल मीनिंग है जो कि बताया जा रहा है। दूसरा हो गया जो इंडिविजुअल का अपना खुद की एक इंटरप्रिटेशन है। इन दो चीजों के बीच की जो ट्रांजैक्शन होती है जब, उसको कहा गया है Transactional Reader-Response Theory, ठीक है। इतनी सी बात याद रह जाएगी। रोजनब्लैट एंड Wolfgang Iser इसमें बंदे हैं। अब अगर आपको याद रखना है Affective Stylistics, तो ये फिश है, इसको मछली से याद रख लो कि मछली ने ऐसी छलांग मारी कि बहुत ही अफेक्टिव थी, बहुत असरदारक थी। तो आप यहाँ से भी याद रख सकते हो कि मछली असरदारक है या फिर मछली बहुत सारी बीमारियों के लिए भी असरदारक है, तो Affective Stylistics में Stanley Fish का नाम आता है, ठीक है। जो मछली से आप याद रख सकते हो डॉल्फिन, डॉल्फिन बहुत ही Social होती है, बहुत प्यारी होती है, सबसे बहुत अच्छी अच्छी बातें करती है, तो उस हिसाब से आप Social कह सकते हो कि Stanley Fish जो है बहुत Social है, मछलियाँ बहुत Social होती है, ठीक है। अगर हम उन्हें खाए ना, उनके साथ अत्याचार ना करें तो बहुत Social होती है, बहुत प्यारी होती है। लेकिन हम अत्याचार ही करते हैं एनिमल्स पे, हम एनिमल सबसे प्यारे होते हैं, सबसे बुरा एनिमल है इंसान, और इंसानों से हम प्यार करते हैं, इसीलिए तो हम धोखा खाते हैं, इसलिए हम टूट जाते हैं। जानवरों से प्यार करके देखो, उन्हें खाओ मत, ठीक है, खुश रहोगे ज़िंदगी में। चलो जी, तो अब पांचवी चीज़ रह गई है, वो मैं बता रहा हूँ, है ना, टेंशन नहीं लेनी। लुई टाइसन भी खतरनाक बंदा था, वो सब तो ठीक है, पर मिट तो जाए एक बार कम से कम। मिटते मिटते मेरे पसीने निकल जाते हैं। सुबह दौड़ने की जरूरत ही नहीं है, योगा की जरूरत ही नहीं है, यहाँ पे एक्सरसाइज कर लो बस।
चलो जी, तो अब पांचवी चीज जो है, पांचवी कैटेगरी या फिर पांचवी अप्रोच Reader-Response Theory की, वो क्या है? वो है Subjective, Subjective Reader-Response Theory। इसमें एक बंदे का नाम आता है David Bleich। मैं पहले नाम बताना भूल गया इसका, चलो यहां आ गया, David Bleich, B L I E C H। Subjective Reader-Response Theory। Subjective Reader-Response Theory का मतलब है कि एक इंडिविजुअल से आपने उसका रिस्पॉन्स लिया, दूसरे इंडिविजुअल से भी उसका रिस्पॉन्स लिया, फिर उन दोनों के रिस्पॉन्स को कंपेयर किया, ठीक है। कंपेयर करा, क्यों किया? ताकि आप एक कंटिन्यूटी ऑफ मीनिंग समझ पाए कि इस मीनिंग में कंटिन्यूटी है या नहीं है। मीनिंग की कंटिन्यूटी को समझने के लिए जब आप अलग-अलग इंडिविजुअल्स के रिस्पॉन्सेज को कंपेयर करते हैं, Subjective रिस्पॉन्सेज, Subjective का मतलब है इंडिविजुअल रिस्पॉन्सेज को आप कंपेयर करते हो, उसे कहते हैं Subjective Reader-Response Theory, ठीक है जी। इतनी सी बात है, उतना टफ वाला कुछ नहीं है। David Bleich का इसमें नाम आता है, ठीक है, ये आपने याद रख लेना है, B L E I C H, ठीक है, ई आई सी एच। तो मैंने आपको पांच चीजें बता दी, ठीक है, ये पांचवी चीज थी। कौन कौन सी बताई? सबसे पहले बताया Affective Stylistics, फिर बताया Social जो कि Stanley Fish का है, उसके बाद मैंने आपको बताया, चलो Transactional बताया है। Transactional में Wolfgang Iser और Rosenblatt का नाम आता है, जिसमें ट्रांजैक्शन होती है इन्फर्ड मीनिंग और इंडिविजुअल मीनिंग के बीच में, ठीक है। फिर मैंने आपको Psychological बताया नॉर्मन हॉलैंड का, जिसमें हम साइकोलॉजी से रिलेटेड चीज़ों को देखते हैं। फिर मैंने आपको Subjective बता दिया, और बाकी क्या रह गया, सब कुछ ही तो हो गया। ये पांच चीज़ें मैंने आपको बताई। ये अप्रोचेस है Reader-Response Theory की। Reader-Response Theory 1960 70s में शुरू हुई है, और वैसे तो पहले भी था रीडर के रिस्पॉन्स पे, क्योंकि जब Roland Barthes ने डेथ ऑफ द ऑथर लिखा तो वहां पर उसने कहा कि जब एक ऑथर लिखता है कुछ तो उसकी मौत हो जाती है, उसके बाद एक रीडर पैदा होता है, ठीक है। तो उसी वर्क की वजह से वो पोस्ट Structuralism में भी आ गया था और Reader-Response Theory में भी आ गया। वैसे वो स्ट्रक्चरलिस्ट था, ठीक है, क्योंकि उसने सजा में चीज़ों को डिवाइड किया है, स्ट्रक्चर्स बताया उसने कि एक स्ट्रक्चर है, उसको उसने डिवाइड किया है सेरासिन को। तो वो देख लेना, मेरी सारी सारी वीडियोस है, ठीक है। तो ये हो गया, आपको मैंने इसमें जितने भी Writers थे उनके भी नाम बता दिए। अब क्या होगा कि इसके बाद मैं Writers पे वीडियोस बनाऊंगा इंडिविजुअली, ठीक है। तो आप बने रहो, देखते रहो मेरी इस लेक्चर सीरीज को और मज़े करो, है ना, एंजॉय करो। अगर आपको लगता है फेमिनिज्म में कुछ छूट गया है तो कमेंट करके बता देना क्या छूट गया, ठीक है। वैसे तो बहुत लेक्चर्स बना दिए मैंने, सबसे ज़्यादा लेक्चर शायद उसी पे ही है। वैसे कल्चर स्टडीज़ पे मेरी सीरीज है, उसमें भी आठ लेक्चर्स है, फेमिनिज्म पे भी आठ लेक्चर्स है, इसमें तीन चार इसमें बन जाएंगे, ठीक है। तो तब तक के लिए आप एंजॉय कीजिए भाई अपनी लाइफ को। इस लेक्चर को देख लिया, दो चार और देखो, मज़े करो, सो जाओ, खाओ पियो, ऐश करो, ठीक है। Okay bye.